प्यारे साथियों नमस्कार, Guruji RP Sheoran के चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हमारे पास जो ज़मीन आई है वह 22 बीघा 3 बिस्वा है, नहर का कॉर्नर है। ये देख सकते हो आप नहर जाती हुई और यहाँ पर ये ज़मीन पड़ती है। मैं पूरी वीडियो भी सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा, पहले एक बार ये आप समझ लें। ये चक 25 जे जे डब्ल्यू तहसील मोहनगढ़ जिला जैसलमेर, 22 बीघा 3 बिस्वा ये ज़मीन है नहर के कॉर्नर पर। और सिंचाई की बात करें तो 14 घंटे सिंचाई जो है नहर का पानी इसमें लगता है। 3 फेस बिजली कनेक्शन है, चारों तरफ तारबंदी व जेसीबी की खाई है जो कि मैं वीडियो में भी आपको दिखाऊंगा। रोड से 3 किलोमीटर पक्का रास्ता जो है इस जगह तक आया हुआ है। पक्का मकान है, 12,000 ईंटों से 10 बाई 10 फुट का ये कमरा बना रखा है इसने। और खेत का नक्शा आप ये देख सकते हैं। ऐसी की ज़मीन है, छैलूराम जी जो है किसान है। और ये आप नीचे देख सकते हैं मेघवाल खातेदार, तो ऐसी की ज़मीन। आइए अब मैं आपको पूरा इसका वीडियो दिखा देता हूँ। ये देखिए साथियों, ये बड़ी नहर है जिसको जे जे नहर बोला जाता है। इसी की एक ब्रांच जो है वो फत्ता माइनर है। और इन नहरों के चक्कर में इस किसान की 3 बीघा ज़मीन भी जो है इनमें आ गई है। तो वो 22 बीघा ज़मीन जिसकी हम बात कर रहे हैं वो मैं आपको अब दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये फत्ता माइनर नहर है और इसी के साथ से होकर के 95 नंबर पुलिया से जो है ये रास्ता आ रहा है। वहाँ से ये 2.5 किलोमीटर के करीब ये अपना खेत पड़ जाता है। ये वीडियो किसान ने हमारे पास भेजा है। और इसका पानी भी आप देख सकते हैं कि 25 नंबर जो खाड़ा है उससे 16 मुरबों में ये पानी लगता है, अर्थात 16 मुरबे जो ज़मीन है वो 25 नंबर खाड़े से सिंचित होती हैं। ये रास्ता आ गया 95 नंबर पुलिया से 2.5 किलोमीटर। और ये जो साइड देख रहे हो आप, यहाँ वो सामने जो कोठा है वो इस नहर से, इस माइनर से 200 फुट दूरी पर है और 180 फुट दूरी पर है ट्यूबवेल। तो ये ज़मीन जो है ये 22 बीघा इस कॉर्नर की ज़मीन है ये, और बहुत अच्छी लोकेशन पर है। अच्छा इसका पानी है, 9 घंटे एक है पानी की बारी। ये देख सकते हैं पानी कैसे जा रहा है। और 5 घंटे एक, आप ये कह सकते हैं कि एक दिन और एक रात का जो है ये सर्कुलर पानी का है इस खेत में। और ये जो ट्यूबवेल लगा रहे थे, पहले का जो इनके पास वीडियो था वो भी इन्होंने हमारे पास भेज दिया है, तो हमने जोड़ करके सारी इकाइयाँ आपको प्रस्तुत कर रहे हैं। पानी बहुत अच्छा है, मीठा है खेत का, नीचे का भी पानी अच्छा है और नहरों का पानी भी बहुत अच्छा है। पानी के मामले में आप कोई शिकायत नहीं कर सकते, सबसे बेहतर पानी जो है वो इस जगह का है।
इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये 22 बीघा तीन बिस्वा पूरी ज़मीन पड़ जाती है। और ये देखिए आप इसमें मूंगफली की फसल, मिट्टी देख सकते हैं, पानी लगने से टाइट हो चुकी है, दोमट बन चुकी है। और ये मूंगफली की जो बड़े बड़े आपको मंडली या ढेर कह सकते हैं, ये इकट्ठे होने लग रहे हैं। तो अच्छी खासी उपज की ज़मीन है, बिल्कुल प्लेन है। और इसके चारों तरफ भी मैं दिखाऊंगा कैसे उसने जेसीबी से जो है नालियाँ खुदवा करके और तार पट्टी कर रखी है। तो ज़मीन में कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी ज़मीन, अच्छी लोकेशन, अच्छा पानी। ये देखिए जेसीबी से इस तरह इसने जो है ये खाली खुदवा करके नाली और तार पट्टी अपनी कर दी है। सामने आपको ये मकान भी दिखाई दे रहा है। इस प्रकार से ये शुरुआत के जो दिन थे ये उनकी तस्वीरें हैं। अब तो इसको और भी ज़्यादा जो है अच्छा डेवलप कर रखा है इसने। अभी आपने पीछे ये फसल देखी और ये आपको दिखा दिया है। और ये किसान जो है छैलूराम जी आप ही के लिए जो है कमरे को साफ कर रहे हैं। आए देखें और कोई भी दिक्कत नहीं है। लगभग चौदह घंटे जो है बारी है। और ये पच्चीस नंबर का जो खाड़ा है वो सोलह मुरबों के लिए ही बना है। जे जे नहर से ये फत्ता माइनर आ जाता है। और जितनी बातें हैं लगभग मैंने आपको बता दी हैं। रेट की अगर हम बात करें तो साढ़े अठारह लाख रुपए जो है इस सारी ज़मीन का रेट रहने वाला है, साढ़े अठारह लाख रुपए। और ये जो सड़क आपको शुरू में मिलेगी गोलू रामगढ़, वहाँ से जो है पिचासी फुट का वो रोड है गोलू रामगढ़ वाला, वहाँ से आपको ढाई किलोमीटर चल के इस ज़मीन में पहुँचना पड़ता है। और पिचा पिचानवा नंबर जो पुलिया है उस पर उतरना पड़ता है, गोलू रामगढ़ रोड पर पिचानवा नंबर पुलिया, वहाँ से फिर आप इस फत्ता माइनर से होकर के इस खेत तक आप आते हैं ढाई किलोमीटर की दूरी पर। ये सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छी तरह से बता दी हैं। दो साइड में जेसीबी से वो डोला बनाया हुआ है, तारपट्टी है, सौर ऊर्जा की फाइल साढ़े सात एच पी की मंजूर हो चुकी है। और अगर मैं बात करूं तो डिग्गी भी मंजूर हो चुकी है, चौरासी हज़ार रुपये ये जो सरकारी हैं भर चुके हैं। तो सारी की सारी चीज़ व्यवस्थित हैं, सोलर भी है, डिग्गी भी है और नहर का पानी भी, ट्यूबवेल का पानी भी। बाईस बीघा साढ़े अठारह लाख रुपए में ये एससी की ज़मीन, ये दस बाई दस का एक कमरा। और आपका स्वागत करने के लिए छैलूराम जी तैयार हैं, पूरी तरह से साफ सफाई इन्होंने कर दी है। तो कहने का मतलब ये है साथियों कि इस दाम में ऐसी जगह पर आप देख सकते हैं, ये रामदेवरा और बेरेवाड़ा और मोहनगढ़, यहाँ से जो है ये अपना लड़की चौराहा चौदह किलोमीटर की दूरी पर पड़ जाता है। और ये देखिए लारी का चौराहा जीरो किलोमीटर, यहाँ ये खड़े हैं। और ये आप देख सकते हैं नक्शा कि कैसे नहर के कॉर्नर पर है।
ये किसान ने कुछ फ़ोटो हमारे पास भेजे थे अपनी फसल के, जिसमें मूंग भी है, मोठ भी है, ग्वार भी है, तिल भी है। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ अच्छी बहुत मात्रा में होती हैं। साथियों, वीडियो कैसा लगा सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय भारत, जय हिंद।